गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, मैं Dr.Vandana Ankodia, government college Bundi. बच्चों, पिछले वीडियो में हमने फिनोल के बारे में पढ़ा था। आज हम फिनॉल की कुछ महत्वपूर्ण अभिक्रियाओं के बारे में पढ़ेंगे। बच्चों, ये अभिक्रियाएं इंपॉर्टेंट है और कई बार आपके एग्ज़ाम में पूछ ली जाती हैं, क्योंकि ये सारी आपकी नाम अभिक्रियाएं हैं जो कि बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं। तो फर्स्ट अभिक्रिया आपकी जो है वो है फ्रिंज पुनर्विन्यास, यानी कि जब फिनोलिक एस्टरों को निर्जल A L C L three के साथ गर्म किया जाता है तो एसिल समूह फिनोलिक ऑक्सीजन से ऑर्थो स्थिति पर अभिगमित हो जाता है एवं हाइड्रोक्सी कीटोन का मिश्रण प्राप्त होता है, जिसे फ्रिंज पुनर्विन्यास कहते हैं। बच्चों, यहाँ पर आप ये देखिए, ये आपका फिनॉल है, ये आपका एसिटिल क्लोराइड समूह से रिएक्शन, रिएक्शन कर हो रही है, तो उसमें जो आपका एसिल समूह है वो आपके एच को रिप्लेस करके यहाँ पर आ जाता है और A L C L three C S two की प्रेजेंस में ये ऑर्थो हाइड्रोक्सी एसिटोफिनोन या पैरा हाइड्रोक्सी एसिटोफिनोन बनाता है। सामान्यतः कम ताप पर, यानी कि यदि हम इसका 60 डिग्री से कम तापमान रखें तो हमें पैरा समावयी मिलेगा, लेकिन यदि हम टेम्परेचर 160 से नीचे रखें तो हमें ऑर्थो समावयी, यानी कि 60 से ऊपर और 160 से नीचे रखें, इसके बीच का रखेंगे तो हमें ऑर्थो समावयी मिलेगा। बच्चों, यहाँ पर आप रिएक्शन देखिए, यहाँ पे एसिटिक एनहाइड्राइड लिया है और मेटाक्रिसॉल के साथ रिएक्शन हो रही है, मेटाक्रिसॉल के साथ रिएक्शन हो रही है। वही आपका देखिए ये ग्रुप है आपका O C O C O C S three C S three. तो इसमें से बच्चों ये एसिल समूह है, ये एसिल समूह यहाँ पे हाइड्रोजन को रिप्लेस करके जुड़ गया। A L C C L three के 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे कराई तो हमें para hydroxy two methyl acetophenone मिल रहा है, जबकि 180 डिग्री पर कराने पर हमें two hydroxy four methyl acetophenone मिलता है। अब यदि ऑर्थो स्थिति पे कोई प्रतिस्थापी उपस्थित हो, यानी कि ऑर्थो स्थिति पे जैसे हमने यहाँ पर एग्जाम्पल लिया है कि यदि कोई ऐसा है कि ऑर्थो पोजीशन जो है हमारी ऑक्यूपाई है, तो उस कंडीशन में हमें जो उत्पाद प्राप्त होता है वो ये है three methyl one four hydroxy acetone phenone प्राप्त होता है, यानी कि हमें पैरा प्रतिस्थापी मिलेगा। अब बच्चों आती है इसकी मैकेनिज्म की बात करें तो इसके लिए दो प्रकार की अभिक्रियाएं दी गई हैं, एक तो होती है अंतः अणुक और एक होती है आपकी अंतराणुक, इंग्लिश में इंटरमॉलिक्यूलर और दूसरी होती है इंट्रामॉलिक्यूलर अभिक्रिया। तो अंतः अणु क्रियाविधि में एसिल आयन मध्यवर्ती होता है जो फ्रीडल क्राफ्ट एसिलीकरण के समान ही वलय पर आक्रमण करता है। तो बच्चों पहले हम रिएक्शन मैकेनिज्म इसमें देखें तो आप यहाँ पर देखिए इंट्रामोलिकुलर मैकेनिज्म है, तो सबसे पहले A L C L three आपके यहाँ पर आके इस पर अटैक करेगा और उसके साथ ही आपका ये कॉम्प्लेक्स बनता है। अब यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक मूवमेंट देखिए, ऑक्सीजन से इलेक्ट्रॉन यहाँ मूव कर रहे हैं, इस बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन यहाँ चले गए और आपका जो ग्रुप मिल रहा है आपको वो ये मिल रहा है। अब इस पे आपका आर सी ओ जो ग्रुप यहाँ पे एसाइल ग्रुप निकला है वो अब इस पे यहाँ पर इस तरह से रेजोनेटिंग स्टेबल होगा। और आगे देखिए आप, ये ग्रुप अब आपका अटैक करेगा नीचे ऑर्थो पोजीशन पे यहाँ पर। तो इसके लिए आप ये देखिए कि जो यहाँ पर अब देखिए कि यहाँ पर इसने अटैक किया, एसाइल ग्रुप ने यहाँ अटैक किया, तो इस के इलेक्ट्रॉन यहाँ जाएंगे, यहाँ से प्रोटॉन निकल जाएगा बच्चों, और यहाँ से ये यहाँ पर निकलेगा और यहाँ से आपका ये निकलेगा। तो आप ये देखिए एच सी एल निकल गया यहाँ से। एच सी एल निकलने के बाद यदि हम इसका हाइड्रोलिसिस करा रहे हैं तो हमारा यहाँ से वाटर मॉलिक्यूल निकल जाता है, हाइड्रोलिसिस कराने पर A L C L two निकल जाता है। तो हालांकि इस पुनर्विन्यास में अंतराणु क्रियाविधि द्वारा ही प्राप्त हो सकता है, जैसा कि हमने पूरी रिएक्शन मैकेनिज्म में देखा है। अब, अब बात आती है बच्चों इंट्रामोलिकुलर मैकेनिज्म की, या है हम कहेंगे अंतराणुक हाइड्रो, अ, क्रियाविधि की। तो इसमें आप ये देखिए कि इसके अंदर आप ये कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन जो अपन ने इंटरमीडिएट बनाया था वो बन गया यहाँ पर। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, अ, यहाँ से देखिए कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ मूव कर रहे हैं और लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है वो यहाँ पर इस बॉन्ड पे आ रहे हैं। तो यहाँ डबल बॉन्ड बन गया, वो A L C L three यहाँ जुड़ा हुआ, यहाँ सी ओ आर जुड़ गया। अब यहाँ से बच्चों वही माइनस एस सी एल निकलेगा और आपका हाइड्रोलिसिस कराने पर हमें यहाँ पर प्रोडक्ट प्राप्त होता है। इसी तरह से बच्चों अगली अभिक्रिया है हमारी क्लेंजन पुनर्विन्यास, यानी कि एलिल और एरिल ईथर, ईथर को 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर अकेले ही गर्म करने पर ये पुनर्विन्यासित हो एलिल फिनॉल बनाते हैं। क्या बनाते हैं ये? एलिल फिनॉल बनाते हैं। इसे क्लेंजन पुनर्विन्यास कहते हैं और इस पुनर्विन्यास में किसी भी उत्प्रेरक की आवश्यकता नहीं होती। यानी कि यदि हमें क्लेंजन रीअरेंजमेंट की बात करेंगे तो यहाँ पर हम किसी भी तरह का उत्प्रेरक है बच्चों वो यहाँ पर भाग नहीं लेता है। आप ये देखिए, हमने जब इसकी रिएक्शन पढ़ी थी, जब हम सिंथेसिस पढ़ रहे थे वहाँ पर भी इस रिएक्शन को पढ़ा है हमने, उसको अब दोबारा पढ़ते हैं। यहाँ पर ये देखिए आप, ये आपका C S two C S double bond C S two group है। अब ये रीअरेंज होकर हाई टेम्परेचर पे क्या बना रहा है आपका, ऑर्थो पोजीशन पे यहाँ पर अटैच हो गया। अब आप यहाँ पर ये देखिए, if the ortho position are occupy arrange of allyl group occur to the para position. यदि आपकी दोनों ऑर्थो, यहाँ पर देखिए, यदि दोनों ऑर्थो पोजीशंस ऑक्यूपाई हैं तो आपका जो पुनर्विन्यास होगा कहाँ पर होगा, पैरा पोजीशन पर होगा। यदि हम इसकी मैकेनिज्म देखें तो आप इसकी मैकेनिज्म देखिए, गामा स्थिति पर कार्बन 14 को हम गामा पोजीशन पे has been show that in the arrangement product. अब बच्चों यहाँ हमने क्या करा है कि यहाँ पर ये डिपेंड कर रहा है कि आपका जो ब्रेकिंग हो गई, चलो बॉन्ड से यहाँ ब्रेकिंग हो गई, इसके बाद में जो सी एस टू ग्रुप जुड़ा है यहाँ से ऑर्थो पोजीशन पे, वो कौन सा सी एस टू जुड़ा है जुड़ा है? आपका मे बी पॉसिबल ये वाला भी जुड़ सकता है और ये वाला भी। इसके लिए इन्होंने क्या करा, लेबल कार्बन लिया है, यानी लेबल कार्बन यानी कि हमारा जो ये C S two gamma carbon है वो लेबल्ड है, वो कार्बन फोर्टीन है। अब ये जो कार्बन फोर्टीन है ये जब हम रिएक्शन आगे पूरी मैकेन देखते हैं तो हमें ये पता लगता है कि जो बेंजीन रिंग से जो ग्रुप जुड़ता है वो हमारा गामा कार्बन जुड़ता है, ना कि हमारा अल्फ़ा कार्बन जुड़ता है। इसी तरह से बच्चों देखिए, these observation suggest that the arrangement is intramolecular and the take place via a six member cyclic transition state. यानी कि इस अभिक्रिया से हमें ये पता लगता है कि जो हमारी रासायनिक अभिक्रिया का जो पुनर्विन्यास है अंतरा अणुक विधि द्वारा हुआ है और इसमें एक हमारे को एक चक्रीय संक्रमण अवस्था मिलती है जिससे कि ये पूरा रीअरेंजमेंट होता है। बच्चों इसको अच्छे से समझिए, ये ऑक्सीजन है, ये आपका अल्फ़ा, बीटा और ये आपका गामा हाइड्रोजन, सॉरी कार्बन है। अब आप ये देखिए कि किस तरह से इलेक्ट्रॉनिक मूवमेंट हो रहा है, आपको पूरा अच्छे से समझ में आ रहा होगा साइक्लिक कैसे बेंजीन रिंग के इलेक्ट्रॉन यहाँ गए, यहाँ से यहाँ और यहाँ से ये यहाँ जुड़े। इस तरह की आपको एक साइक्लिक ट्रांजिशन स्टेट देखने को मिलती है, आप ये देखिए। और इसके बाद में यहाँ पर हमारा ये ग्रुप जुड़ जाता है और यहाँ का जो प्रोटॉन है वो यहाँ शिफ्ट हो जाता है। तो ये हुई बच्चों मैकेनिज्म। अब पैरा पुनर्विन्यास की क्रियाविधि में दो चरण होते हैं बच्चों, ये तो हमारा बना ऑर्थो। अब यदि हम पैरा की बात करें तो ये दो चरणों में पूर्ण होती है और प्रत्येक चरण में बंधन उल्टा होता है, फलस्वरूप अंतिम उत्पाद बिना उल्टे बंधन युक्त एलिल समूह सहित प्राप्त होता है। यानी कि वहाँ हमने ये देखा था कि हमारा जो लेबल था, गामा जो कार्बन था, वो ऑर्थो पोजीशन पर जुड़ा था, मगर यहाँ ऐसा नहीं होता है। यहाँ पर हमारा जो अल्फ़ा कार्बन है वही जुड़ता है। आप ये देखिए ऑर्थो पोजीशन ऑक्यूपाई है और हमें नीचे ये मिला है। तो क्लेंजर पुनर्विन्यास एक भिन्न अभिक्रिया वर्ग के अंतर्गत आती है जिन्हें सिग्माट्रॉपिक पुनर्विन्यास, सिग्माट्रॉपिक पुनर्विन्यास भी कहते हैं। और इन पुनर्विन्यासों का विस्तृत अध्ययन अब आप चूँकि आप अभी बहुत छोटी क्लास में हो बच्चों, सेकेंड ईयर में हो, जब आप पीजी में आएंगे तब आप जब पढ़ेंगे पेरिसाइक्लिक रिएक्शन तो आपको ये पूरा सा रीअरेंजमेंट पूरी अच्छी तरह से समझ में आएगा। अब बच्चों आती है अगली रिएक्शन आती है गॉटरमान एल्डिहाइड रिएक्शन। तो A L C L three की उपस्थिति में फिनॉल की अभिक्रिया यदि हम हाइड्रोजन साइनाइड और हाइड्रोजन क्लोराइड के मिश्रण से कराएं तो हमें एक मध्यवर्ती प्राप्त होता है जो होता है हमारा ये, उसे हम कहते हैं पैरा हाइड्रोक्सी बेंजाल्डिहाइड बेंजल्डीमीन और ये आपस से हाइड्रोलिसिस करने पर हमें पैरा हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड देता है। अब सिंपल सी रिएक्शन है बच्चों एच और एच की प्रेजेंस की रिएक्शन हमारे इसका हमने मिक्सचर लिया है और एल सी एल थ्री की प्रेजेंस में हम रिएक्शन करा रहे हैं तो हमें यहाँ पर क्या मिला है? पैरा हाइड्रोक्सी बेंजेला डाइअमीन। तो अब इसके बाद में हमें हाइड्रोक्सी बेंजल बेंजल्डिहाइड मिलता है इसके हाइड्रोलिसिस कराने पर। अब बच्चों यदि हम इसकी रिएक्शन मैकेनिज्म की बात करें तो आप यहाँ देखिए कि इस अभिक्रिया में एक मध्यवर्ती बनता है हमारा, जिसे हम करते हैं, कहते हैं इमिडोफॉर्मुलिन। ये हमारा क्या है? इमिडोफॉर्मुलिन बनता है और जो कि एरोमेटिक वलय पर एक फॉर्मुलीकरण की भांति आक्रमण करता है। अब ये बना है, ये है आपका एलिफेटिक। तो सबसे पहले H C L H C N की रिएक्शन हुई एल सी एल थ्री की प्रेजेंस में। तो आप यहाँ पे देखिए C double bond N N H जुड़ गया और एक सी एल यहाँ आ गया, यानी ये कपलिंग रिएक्शन है। H C triple bond N. अब इसमें क्या हुआ? सी एल एच सी एल जुड़ेगा बच्चों, ये यहाँ जुड़ गया और यहाँ से आपका बॉन्ड टूट गया, यहाँ एच आ गया। ये बना आपका, क्या बना ये इंटरमीडिएट कौन सा बताया था मैंने आपको? इमिडो फॉर्मिल क्लोराइड। तो ये इमिडो फॉर्मिल क्लोराइड अब फिनॉल पर आक्रमण करता है, यहाँ से एच निकलेगा और ये पैरा पोजीशन पे जुड़ा, यहाँ से इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हुए, प्राइमरी अमीन में हुआ और ये इस तरह के इंटरमीडिएट द्वारा स्टेबल हो जाता है। बच्चों मध्यवर्ती यदि स्टेबल होता है तो हमारा जो प्रोडक्ट है उसी के हिसाब से बनता है ज़्यादातर। तो अब आप यहाँ पर देखिए कि ये आपका इंटरमीडिएट पूरी तरह से स्टेबल होने के बाद में जब हम इसका हाइड्रोलिसिस करा रहे हैं तो यहाँ पर देखिए H2O हो गया और NH2 group हो गया। यहाँ पर NH3 निकल जाएगा, एक प्रोटॉन यहाँ निकला पहले, फिर यहाँ से NH3 निकलेगा और हमारा यहाँ पर अमोनिया निकलने के बाद में ये रीअरेंज होकर हमें क्या देगा? एल्डिहाइड देगा ये ग्रुप। तो बच्चों ये रिएक्शन हुई। अब सेकंड जो हमारी रिएक्शन है वो है हाउबेन हॉच अभिक्रिया। बच्चों इन सब अभिक्रियाओं के नाम याद रखिएगा क्योंकि ये कई बार आपके जो शॉर्ट नोट होते हैं उनमें इस तरह की अभिक्रियाएं पूछ ली जाती हैं। उस समय आपको ये बताना पड़ेगा, नाम पूछा जाता है तो आपको पूरी मैकेनिज्म के साथ में इन अभिक्रियाओं को आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा। तो जब फ्रीडल क्राफ्ट अभिक्रिया के अंदर हम एसिलीकरण या हम फ्रिंज पुनर्विन्यास अभिक्रिया देखते हैं तो उसमें पैरा हाइड्रोक्सी एसिटोफिनोन बनाने की उपयोगी सिद्ध नहीं होती है, यानी कि हम यदि उससे पैरा एसिटोफिनोन बनाना चाहें तो इतना अच्छे से वो सक्सेसफुल नहीं हो पाती है। तब इस विधि का हम उपयोग करते हैं। इस अभिक्रिया में फिनोल को जिंक क्लोराइड उत्प्रेरक की उपस्थिति में एक नाइट्राइल के साथ अभिकृत कराया जाता है। अब ये आपकी मैकेनिज्म है बच्चों, यहाँ पर आप ये देखिए हमने यहाँ पर क्या लिया, ट्राई हाइड्रोक्सीफिनॉल लिया जिसकी हमने C S three C N से रिएक्शन कराई है, किसकी प्रेजेंस में? Z N C L two और एच सी एल की प्रेजेंस में। साथ ही ईथर एज ए सॉल्वेंट लिया, टेम्परेचर हमने माइनस टेन से ज़ीरो डिग्री के बीच किया है। तो हमें ये इंटरमीडिएट मिला जिसको कि हम हाइड्रोलिसिस कराते हैं वाटर से, तो हमें क्या मिलता है, पानी के साथ गर्म करने पर हमें मिलता है two four six tri hydroxy acetophenone हमें मिलता है। अब बच्चों यदि हम इसकी मैकेनिज़्म की यदि हम बात करें तो आप सबसे पहले आप ये देखिए कि ये हमारा H C N C S C C N इसके साथ रिएक्शन करा, उसके बाद हाइड्रोलिसिस हो रहा है, हमें ये प्रोडक्ट देखने को मिल रहा है। अब आप इसकी मैकेनिज़्म देखिए कि जो C S three C N H है प्रोटोनेट होता है, हाइड्रोजन यहाँ चला गया, इस तरह से ये रीअरेंज होता है। रीअरेंजमेंट देखिए आपको रेजोनेंस स्टेबल है, ये सी एल आपका यहाँ पर आक्रमण करेगा और यहाँ सी एल जुड़ जाएगा इस कार्बन के साथ। अब ये कार्बोकैटायन नहीं रहा, यहाँ ये कार्बोकैटायन कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आ रहा था। अब इसकी जब हम A L C L three के साथ रिएक्शन कराती है तो इस तरह का ट्रांजिशन स्टेट हमें मिलती है और हमें जो एक इंटरमीडिएट मिलता है वो हमारा ये होता है। अब आगे देखिए कि जो हमारा ये इलेक्ट्रोफाइल बना है, अब ये हमारा बेंजीन रिंग पे यहाँ पर आक्रमण करेगा और इस तरह से हमें व्हीलैंड इंटरमीडिएट मिलता है जिसको प्रोटोनेट होकर इस तरह का कॉम्प्लेक्स बनाता है जो हाइड्रोलिसिस से हमें क्या बना के देता है, two four six tri hydroxy acetophenone हमें मिलता है। इसी तरह से बच्चों अगली अब रासायनिक अभिक्रिया है हमारी लैंडरे से मेनास अभिक्रिया। बच्चों ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट रिएक्शन है और कई बार ये पूछा जाता है क्योंकि इसके अंदर बच्चों बेकेलाइट बनता है। बेकेलाइट एक तरह का पॉलीमर होता है और आपसे कई बार पूछा जाता है कि आप बेकेलाइट का सिंथेसिस कैसे करेंगे, तो हमें इस रिएक्शन को वहाँ पर लिखना होता है। तनु अम्ल या क्षार की उपस्थिति में फिनॉल का संघनन यदि हम फॉर्मल्डिहाइड से कराते हैं तो हमें मुख्य उत्पाद के रूप में पैरा हाइड्रोक्सी बेंजिल अल्कोहल व कम मात्रा में हमें ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजिल अल्कोहल भी मिलता है और इसे ही हम लेंडरर मेना से अभिक्रिया कहते हैं। अब सिंपल सी रिएक्शन है, हमने फिनॉल लिया है, इसकी फॉर्मेल्डिहाइड से रिएक्शन करवाई है, किसकी प्रेजेंस में कराई है, NaOH और HCl की प्रेजेंस में करवाई है। यहाँ हमें क्या मिल रहा है, OH और हमें ये पैराहाइड्रोक्सी बेंजिल अल्कोहल मिल रहा है और दूसरा हमें ऑर्थोहाइड्रोक्सी बेंजिल अल्कोहल मिल रहा है। ये हमें अधिक मात्रा में मिलता है और ये हमें कम मात्रा में मिलता है। अब बच्चों बात आती है क्षारीय उत्प्रेरित होने की, तो क्षार उत्प्रेरित अभिक्रिया में फिनॉल फिनॉक्साइड आयन में बदलता है जो अधिक क्रियाशील होता है। अब बच्चों आप यहाँ पर देखिए, ये आपका फिनॉल है, OH माइनस एच टू ओ निकला और यहाँ पर आपका फिनॉक्साइड आयन बना। ये कौन सा आयन बना आपका? फिनॉक्साइड आयन बना है। अब ये फिनॉक्साइड आयन किससे अटैच कर, किससे रिएक्शन करेगा आपका? फॉर्मेल्डिहाइड से। सिंपल है, यहाँ के लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इधर गए, इधर के लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इधर गए और इधर के लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इधर गए। अब बच्चों जो इंटरमीडिएट बना उससे देखिए आप यहाँ पर, यहाँ डबल बॉन्ड आ गया, यहाँ एच हो गया, यहाँ C S two O minus हो गया। अब फिर यहाँ डिफरेंस आप देखिए कि अब क्या हो रहा है कि ये प्रोटॉन वाला इलेक्ट्रॉन जो वो लॉन, जो आपके बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन यहाँ शिफ्ट हुए और आपका जो वापस से ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आ गया और ये आपका क्या बना, ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजिल अल्कोहल। अब यदि हम एसिड कैटलिस्ट की बात करें, यानी कि अम्ल उत्प्रेरित क्रियाविधि में सर्वप्रथम फॉर्मेल्डिहाइड का प्रोटोनीकरण होता है जो एक अच्छे इलेक्ट्रॉन संवहनी अभिक्रिया की तरह कार्य करता है। अब इसके अंदर बच्चों देखिए, सबसे पहले हमने क्या लिया, फॉर्मेल्डिहाइड को प्रोटोनेट किया और इस तरह से हमें एक इलेक्ट्रोफाइल मिला है। ये रेजोनेटिंग, रेजोनेंस स्टेबलाइज है बच्चों। कोई भी हमारा इलेक्ट्रोफाइल बनता है, यदि वो रेजोनेटिंग, रेजोनेंस उसके अंदर है तो उसकी स्टेबिलिटी को वो बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है। अब ये देखिए, ये हमारा किस पे आक्रमण कर रहा है, यहाँ ऑर्थो पोजीशन पे, यहाँ से लोन पेयर ऑफ, वहाँ पे हमारा फिनॉक्साइड आयन बन रहा था बच्चों, यहाँ नहीं बन रहा है, और यहाँ से ये यहाँ पर इलेक्ट्रॉन चले गए। इसके बाद आप ये देखिए, ये इंटरमीडिएट बना, यहाँ से वापस से वही क्रिया हुई, यहाँ से प्रोटॉन यहाँ गया, यहाँ से यहाँ गया और आपको यहाँ पे क्या मिला, पैरा हाइड्रोक्सी बेंजल अल्कोहल मिला। अब बच्चों इसकी एप्लीकेशन पार्ट है, मैंने आपसे ये बोला था कि जनरली हमें बेकेलाइट जो पॉलीमर है वो मिलता है, वो तो कैसे मिलेगा? इस अभिक्रिया को फिनॉल फॉर्मेल्डिहाइड रेजिन बेकेलाइट बनाने हेतु व्यापक रूप से प्रयोग में लाया जाता है। उदाहरण के स्वरूप बच्चों फिनॉल का संघनन फॉर्मेल्डिहाइड, फॉर्मेलिन यानी कि फॉर्मेल्डिहाइड का चालीस प्रतिशत का जो विलयन होता है उसे हम फॉर्मेलिन कहते हैं। और बच्चों यदि आप बॉटनी के या जूलॉजी के, बॉटनी के विद्यार्थी हैं तो आपको बहुत अच्छे से पता होगा कि जब आप प्रैक्टिकल में सेक्शन कटिंग करते हैं तो जो पिट रखा जाता है फॉर्मेलिन के अंदर रखा जाता है। तो आप ये देखिए कि यहाँ पर आपका जो फॉर्मेलिन का है उसका जलीय विलयन लिया है और फॉर्मेलिन किसे कहेंगे, forty percent solution of formaldehyde के आधिक्य को यदि के साथ तनु एच एन ओ थ्री की अभिक्रिया करवाने पर हमें क्रॉस बंधित यानी क्रॉस लिंक्ड पॉलीमर मिलता है जिसे हम बेकेलाइट कहते हैं। ये आपके बेकेलाइट का स्ट्रक्चर हो गया बच्चों। आप ये देखिए, ये इस तरह का पॉलीमर है, यानी कि पूरा आपका पॉलीमर की फॉर्म में हो जाता है। अब हमारी लास्ट रिएक्शन है बच्चों राइमर टिमार रिएक्शन। ये पहले भी आपने पढ़ी थी, अपन ने पीछे पढ़ा था इसको, मगर हमने वहाँ पर इसकी मैकेनिज्म को नहीं लिया था। यहाँ हम इसकी मैकेनिज्म देखेंगे। यह फिनॉल के फॉर्मलीकरण की एक अन्य विधि है। फिनॉल को क्लोरोफॉर्म एवं क्षार के मिश्रण के साथ 70 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म करने पर हमें ऑर्थो हाइड्रोक्सी बेंजल्डिहाइड अर्थात सैलिसिल्डिहाइड मुख्य उत्पाद के रूप में प्राप्त होता है। और बच्चों कई बार राइमर टिमार रिएक्शन को डायरेक्ट न पूछ कर ये कहा जाता है कि आप सैलिसिलिक एल्डिहाइड किस तरह से बनाएंगे, तो आपको वहाँ पर वही राइमर टिमार अभिक्रिया है वो आपको बतानी पड़ेगी कि किस तरह से आपका जो ये है सैलिसिलिक एल्डिहाइड वो राइमर टिमार अभिक्रिया द्वारा बनता है। तो आप यहाँ पर देखिए ये फिनॉल है, क्लोरोफॉर्म और केओएच की प्रेजेंस में हम इसको 70 डिग्री सेंटीग्रेड पर गर्म कर रहे हैं तो हमें सैलिसिल्डिहाइड मिल रहा है, KCl बाहर निकलता है और हमें वाटर मॉलिक्यूल यहाँ से बाहर निकलते हैं। सामान्यतः मुख्य उत्पाद में ऑर्थो समावयी होता है, किंतु यदि एक ऑर्थो स्थिति भरी हो तो एल्डिहाइड समूह हमारा पैरा स्थिति में चला जाएगा। यदि हम यहाँ पर आप ये देखिए ओ सी एस थ्री है, इसकी जब हम C S C H C L three chloroform और के ओ एच की प्रेजेंस में हम रिएक्शन करा के उसको हीट कर रहे हैं तो हमें यहाँ पे वैली वैनिलिन मिलता है। और ये भी एक इंपॉर्टेंट है बच्चों, कई बार इसका स्ट्रक्चर पूछ लिया जाता है, आ, कई बार बेकेलाइट का स्ट्रक्चर पूछ लिया जाता है। आपका आ, जब वन वर्ड क्वेश्चन आंसर्स होते हैं उसमें कई बार पूछ लिया जाता है वेनिलिन का स्ट्रक्चर बताइए, बेकेलाइट का स्ट्रक्चर दीजिए। ये आधा आधा नंबर के क्वेश्चन हैं जो इस तरह से पूछे जाते हैं, तो आपको इनके स्ट्रक्चर्स भी याद होने चाहिए। अब इसकी यदि हम मैकेनिज़्म की बात करें बच्चों, तो आप देखिए कि इस अभिक्रिया में डाइक्लोरोकार्बिन मध्यवर्ती बनता है जो अतिक्रियाशील फिनॉक्साइड वलय पर इलेक्ट्रॉन स्नेह की भांति आक्रमण करता है। आप यहाँ देखिए ये आपका पूरा फिनॉल है, इसकी OH से अभिक्रिया जब हम करा रहे हैं और तो क्या हो रहा है, सी सी एल टू यहाँ के, ये बेटा आपने फर्स्ट ईयर में पढ़ा होगा, ये आपका कार्बीन है, ये भी एज ए इलेक्ट्रोफाइल की तरह एक्ट करता है। और ये जो आपका फ्री रेडिक वो है मुक्त मूलक, वो आपका कौन सा है, कार्बीन है। अब ये आपका इससे अटैच हुआ, यहाँ से आपका OH निकलेगा H two O की प्रेजेंस में, और आप ये देखिए यहाँ पर ऑर्थो पोजीशन पे, जैसा कि पिछले मैकेनिज्म में हमने देखा था, यहाँ से प्रोटॉन इधर जाएगा और ऑक्सीजन पे ये जाएगा। और आप यहाँ पर वापस से एक प्रोटॉन निकलेगा, प्रोटॉन निकलने के बाद में बच्चों आप OH से रिएक्शन करवाएंगे तो आपका ये एल्डिहाइडिक ग्रुप में यहाँ पे Cl जो है वो निकल जाएगा और उसके बाद आपका HCl निकलने के बाद आपको सैलिसिलिक एल्डिहाइड मिलता है।
बच्चों, ये तो हमने बात करी कि कैसे हमें, हमने इम्पॉर्टेंट रिएक्शंस हैं हमारी फिनॉल की, उनके बारे में पढ़ा। बच्चों, फिनॉल जो हमारा एरोमेटिक सिस्टम है, जो ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है और ये अत्यधिक महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि इसमें बहुत सारी नाम वाली अभिक्रियाएँ हैं। साथ ही बच्चों, इस चैप्टर के अंदर आपसे ये भी पूछा जाता है, बहुत सारे रीजनिंग क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि किस तरह से आप की इसका जो एसिडिक नेचर है फिनॉल का, उसको आपको एक्सप्लेन करना होगा। कई बार कंपैरिजन आता है कि जो आपका फिनॉल है वो एसिड से कम एसिडिक क्यों है, इसी तरह से वो अल्कोहल से अधिक अम्लीय क्यों है, इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। इसमें यह भी पूछा जाता है कि पैरा समावयी या ऑर्थो समावयी पे यदि कोई ग्रुप जुड़ा हुआ है तो उसके एसिडिक नेचर पे क्या प्रभाव पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें बच्चों मैंने आपको पिछले वीडियो में समझाई थी। तो आप जब इस चैप्टर को पढ़ेंगे, उसको अच्छे से पढ़ेंगे, तो आप इन सब बातों का भी ध्यान रखेंगे, इनको भी बहुत अच्छे से पढ़ेंगे कि जो फिनॉल की जो कुछ इंपॉर्टेंट रिएक्शन जो मैंने लास्ट वीडियो में अभी आपके ली है, तो वो इंपॉर्टेंट रिएक्शंस क्या हैं। साथ ही आपको ये भी ध्यान रखना पड़ेगा बच्चों कि आपका जो रीजनिंग टाइप पार्ट जो है आपका फिनॉल का, वो भी आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए कि किस तरह से आ, इनका एसिडिक नेचर जो हमारा फिनॉल है वो कम एसिडिक होता है, किस तरह से फिनॉक्साइड आयन बन रहा है, कैसे उसकी स्टेबिलिटी है, कैसे वो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। इसी के साथ ही यदि ये ऑर्थो पैरा डायरेक्टिव है तो ये भी क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है कि जो हमारा फिनॉल है वो इलेक्ट्रोफिलिक ही रिएक्शन क्यों देता है, न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन क्यों नहीं देता है। यदि ये न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन देता है तो किस पोजीशन पर आएगी। चूँकि हमने यहाँ डिस्कस नहीं किया है, पर मैं बताऊँ बच्चों कि यदि फिनॉल में न्यूक्लियोफिलिक रिएक्शन होती है तो जो हमारा प्रोडक्ट बनेगा वो हमेशा मेटा पोजीशन पे जुड़ेगा, क्योंकि हमारी ऑर्थो और पैरा पोजीशन पे बहुत ज़्यादा नेगेटिव चार्ज है और नेगेटिव चार्ज ज़्यादा होने की वजह से बच्चों हमारा जो आ, आ, ये है ऑर्थो पैरा पोजीशन पे नेगेटिव चार्ज होने से हमारा वहाँ पर हमारा न्यूक्लियोफाइल अटैक नहीं कर पाएगा, क्योंकि आपको बहुत अच्छे से पता है कि न्यूक्लियोफाइल इलेक्ट्रॉन रिच स्पीशीज़ होता है और इलेक्ट्रोफाइल हमारा इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट स्पीशीज़ होती है। तो बच्चों यहाँ आपका फिनॉल जो चैप्टर था वो पूरी तरह से ख़त्म समाप्त हुआ है और मैं आशा करती हूँ कि पिछले तीनों वीडियो को आप बहुत अच्छे से बहुत ध्यान से पढ़ेंगे और आपको किसी भी तरह की समस्या आती है तो आप इसके लिए मुझसे संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।